हेलो ब्रिवन आप सब्सक्राइब बार स्वागा थे आपके अपने प्रेटफॉर्म सोमेज सिंग कमिस्ट्री पर तो आज लोग एक नया चैप्टर स्टार्ट कर रहे हैं क्लास 12 का फिफ्ट चैप्टर है लॉज आफ इन्हेरिटेंस एंड वैरियेशन यहां पर आपको फोकस करना है इस पूरे चैप्टर में इस पूरे चैप्टर में हम इस पूरे चैप्टर में बात करते हैं कि कैसे करेक्टर पैरेंट से और स्टिंग में ट्रांसफर हो रहा है मतलब हम करेक्टर का ट्रांसफर यहां पर देखते हैं कि माल यह कोई करेक्टर है कोई करेक्टर है वो पैरेंट से मतलब आपके पैरेंट से आपके अंदर और स्टिंग में किस प्रकार से ट्रांसफर हो रहा है इस पूरे pattern को हम यहाँ पर समझते हैं इस chapter में इस chapter में हम character के transfer के बारे में समझते हैं genes के बारे में बात करेंगे, allele के बारे में बात करेंगे बहुत सारे terminology ही अभी हम लोग यहाँ पर discuss करेंगे variation के बारे में बात करेंगे कि variation क्या होता है तो आप समझे आप देखते हैं कि आपके आज पास जो है homo sapiens की ही पूरी species हैं हम आप जो है जो भी हमारा human culture है उसमें सारे जो जो जितने भी individual है सब क्या है सब है homo sapiens क्या है homo sapiens लेकिन क्या वो सारे की सारे individual same है उनमें थोड़ी बहुत तो difference होते है क्या बोलते हैं variation इसी को हम लोग क्या बोलते है variation variation का मतलब है कि एक ही population के एक ही species के individual के बीच में जो वहाँ पर changes है उन्ही को हम लोग क्या बोलते है variation तो इन सब सारी चीजों पर बात करनी है आज हमारा पहला lecture है इसलिए इसमें बहुत ही basic introductory part लेने वाले हैं कुछ यहाँ पर हम terminology discuss करेंगे उसके बाद next lecture से हम लोग जो है बिल्कुल अपने syllabus के बारे में बात करेंगे तो आज यहाँ पर हम लोग कुछ terminology discuss कर रहे हैं तो आप लोग पहली heading लगाएंगे some important terminology some important terminology तो पहला आपका introduction है यहाँ पर तो हम यहाँ पर बात करेंगे some important terminology some important terminology देखिए इस पूरे chapter को जो आप पढ़ेंगे तो आपको बहुत सारे terms मिलेंगे बहुत सारे छोड़े-छोड़े terms हैं जो पूरे chapter में ही repeat होते रहते हैं इसलिए पहले से सारे terms को यहाँ पर clear कर दूँगा कि आगे आपको जो मैं पढ़ाऊं तो कोई किसी प्रकार की दिक्कत ना आए तो इसमें हम सबसे पहला term में ले रहे हैं अपना character सबसे पहला term हम यहाँ पर ले रहे हैं character अब देखिए कर मैं character को define करूँ तो मैं कहूंगा it is a physiological और morphological expression क्या कहूंगा it is a it is a physiological physiological और morphological expression physiological और morphological expression अब देखिए होगा क्या कि आपकी physiology कैसी है आपकी morphology कैसी आप दिखने में कैसे है मैं example दूँ तो आपकी height है आप एक अच्छे खासे height के आदमी हैं मतलब आप तॉल हैं तो यह मैं आपको बाहर से ही देख करके बता दे रहा हूं कि आप तॉल हैं बाहर से ही मैं observe करके बता दे रहा हूं यह क्या है आपका character यहां पर आप example में लेंगे plant height हम लोग लेंगे plant height ले रहे हैं यहां फिले ले रहे हैं हम लोग eye color पहले हमने यहां पर डिसकस किया character character का मतलब क्या height ही physiological और morphological expression मतलब एक individual कैसा दिख रहा है उसका morphology क्या है यह सब किसमें आएंगे आपकी character में आएंगे character को control करते है genes character कौन control करेगा genes genes ही हैं जो आपके माता पिता से आपके अंदर आ रहे हैं और वो character को प्रे साथ लेकर के आ रहे हैं उनके expressions की वाज़ा से हमें character देखने को मिलता है तो देखिए आपको यहां पर यह चीजी clear होग यह character आपको क्या है it is a physiological और morphological expression इसको control कौन करता है तो आप कहेंगे characters are controlled by genes characters are controlled by genes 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 के थ्रू ही आपके character जो होते हैं यह control किये जाते हैं example मैं बात कुम तो plant height और eye color हमने example के दौर पे लिया हुआ है दूसा term आपका आता है trait देखिए सारे चीजों को आपको समझती होँ चलना है दूसा term आता है आपका trait अब trait जो है यह भी character से ही जुड़ा हुआ है तो आप कहेंगे different form of a character क्या कहेंगे आप different form of a character different form of a character is known as is known as trait is known as trait अब देखिए मैं आपर कहना क्या चाह रहा हूँ कि different form of a character is known as trait देखिए एक ही character के बहुत सारे form example देंगे भी आपको बुलू clear हो जाएगा जैसे मालीजी हमने यहां पर लिया हुआ था character plant height example अगर हम बात करें तो character है आपका plant height plant height character है और इसके अगर मैं trait की बात करूँ इसके अगर हम लोग trait की बात करें तो इसमें आपके दो trait मिल सकते हैं या तो dwarf होगा character हमारा क्या था plant height trait क्या है tall और dwarf तो plant height में ही आपका tall भी आएगा plant height में ही आपका tall भी आएगा और plant height में ही आपका dwarf भी आएगा तो क्या हो गया एक ही character की दो form है यह था आपका पहला example जो हमने आपर लिया हुआ है दूसरा एजामपल अगर मैं बात करूँ आई कलर दूसरा एजामपल मैंने लिया था यहाँ पर आई कलर तो आई कलर आपका है करेक्टर आई कलर क्या है आपका करेक्टर और अगर मैं इसके ट्रेट की बात करूँ इसके अगर मैं ट्रेट की बात करूँ तो आप यहां पर black और brown ले सकते हैं तो आप देख रहे हैं कि एक ही character के दो अलग-अलग form है इसको हम लोग बोलते हैं trait तो आपको यहां पर character और trait में जो है थोड़ा बहुत आपके लिए यहां पर मैंने एक base बनाने कोसिस की है तो character आपका क्या है lld phrysulloogical or morphological expression example की बात करें दो plant height eye color और यहाँ पर देख इसको आपको यहाँ रहाद रखना है characters are controlled by genes, genes के अंदर ही information किसी भी character को लाने की, किसी भी character को लाने की और जो genes आपके माता पीजा से आपके अंदर transfer हो करके आते हैं तो यह अगर आपका करेक्टर है तो उसके ट्रेट क्या है ब्लैक एंड ब्राउन तो यह दो टर्म आपके शुरुआती थे इसके बाद आपका टर्म आता है है इसके बाद आपका टर्म क्या आएगा है है इसके बहुत बहुत बेसिक बेसिक से टर्म से चैप्टर में आपको पता होन चाहिए क्योंकि बाद में आपके लिए कोई भी समस्चा ना हूँ इसलिए मैं आप पहले ही लेक्चर में साज़ी चीज़ों को क्लियर कर रहा हूं आपको एक एक टामिलोजी पर विशेश तोर पर ध्यान देना है तीसरा यहाँ पर आपका कर्म है है हैरी डिटी अब हैрी डिटी का मतलब ठांड sih DM ट्रांसफर आ प्रांसफर ओ moral को उच्छिंग फ्रांसफर आ प्रांन recognition कि आहरी डिटी का मतलब होता है कि आंसफर अफ कर्शरा प्रांसफर आपिर प्रेक्ट फाहिट्र प्रेस्जुल्ट प्रांसफर ब्श्राब ना यहाँ Parent to Offspring Parent to Offspring Is known as Is known as Heredity Is known as Heredity तो Heredity अगर आप से पूछी जाए तो आप पहेंगे कि जो आपकी करेक्टर का ट्रांसफर हो रहा है कहां से Parent से जो आपकी करेक्टर का ट्रांसफर हो रहा है किस में प्रोजनी में parent से जो character का transfer हो रहा है progeny में progeny में यह क्या है आपका, यही है आपका heredity इसमे क्या transfer होंगे आपके तो यहाँ पर आपके transfer होंगे characters जिनको कौन control कर रहा है तो आप कहेंगे genes, इसका मतलब क्या है कि parent से progeny में किस चीज का transfer होता है, तो आप कहेंगे genes का transfer होता है, किसका transfer होता है genes का transfer होता है तो यह था हमारा तीसा term heredity अब चौथा term हम यहाँ पर ले रहे हैं genes की genes क्या होते हैं हमारे चौथा term हम यहाँ पर ले रहे हैं बिल्कुल sequential चल रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर यह character of a DNA small segment of a DNA of a DNA which quotes for which quotes for a protein for a protein is known as gene is known as gene अब अगर मैं आप जीन की बात करूँ कि आपके genes क्या होते हैं तो मानली यह आपका कोई DNA है डबल हलिस के form में होता है अगले chapter में हम इस पर बात करेंगे तो मानली यह आपकोई DNA है इसका एक छोटा सा segment हम यह वाला segment ले लेते हैं इस segment में information है इस segment में information है किसी भी particular protein को बनाने की तो हम कहेंगे क्या है यह आपका है gene तो अगर आपसे पूछा जाए gene क्या है तो आप पहेंगे gene कुछ भी नहीं है एक हमारे DNA का एक segment है जिसके अंदर information है protein को बनाने की example के गर हम लोग बात करें तो आपको पता है कि आपकी body में जो भी enzymes होते हैं को सारे proteinous nature के होते हैं protein के बने होते है उनका एक specific function है अगर आपकी body में माल यह कोई proteolytic enzymes है कोई continuous enzyme है तो nature में यह क्या है nature में यह protein है nature में क्या है protein अब इस protein को बनाने के लिए कोई नपोई gene responsible रहा होगा इस protein को बनाने के लिए कोई न कोई जीन responsible रहा होगा और वो जीन कहां पर होगा वो जीन आपके ही DNA का एक छोटा सा सेग्मेंट है आपके ही DNA का एक छोटा सा सेग्मेंट है जिसके अंदर information थी इस enzyme को बनाने के लिए कौन सा enzyme proteolytic enzyme जो protein के breakdown में help करता है इस तरीके से ये enzyme बना और उसने किया कि protein के digestion में हमारी मरत की और इस protein को बनाने की information कहां थी इस protein को बनाने के लिए कोई ने कोई gene responsible रहा होगा तो ये था आपका gene इसके बार हमारा जो next term है वो होता है allele next term क्या है next term में आप ले रहे है अपना allele देखिए इसको थोड़ा सा आप focus होकर के समझिएगा allele क्योंकि यहां पर बहुत सारी confusion हमारे mind में रहती है अगर आप ध्यान से सुनेंगे तो आपके सारे confusion बहुत ही आराम से मैं दूर कर दूँगा देखिए allele जैसे मैंने आपको बताया कि character के बहुत सारे form हो सकते हैं वैसे ही एक gene के भी alternative form होते हैं एक gene के भी alternative form होते हैं जैसे example अभी मैं आपको दूँगा आपकी चीज़े बिल्कुल clear हो जाएंगी तो सबसे पहले हम basic से यहां पर लगते हैं कि इसकी definition क्या है allele की तो allele की definition आप क्या कहेंगे कि alternative form of gene alternative form of gene form of gene which situated on which situated on same locus which situated on same locus we situated on same से से लोकस ऐसे लिए यहां पर को से लिए दो क्लें बात यहां पर तर्म आया हो में लोकस एक तर्म माया है a और अब अगर आगा है अटर में आगई तो अब अलील के हे लिए समझ जाएंगे examples हम यहाँ पर लेंगे examples हम यहाँ पर चीजों को देखने वाले हैं तो सबसे पहले हम यहाँ पर देख दिखिए होता क्या है कि आपके अंदर 46 chromosome होते हैं, सबसे पहले हम समझेंगे homologous chromosome मारा क्या होता है आपके अंदर 46 chromosome होते हैं 23 chromosome आते हैं mother की side से तेज क्रोमोजोम आते हैं आपके फादर की साइट से और तेज क्रोमोजोम आते हैं मदर की साइट से तेज क्रोमोजोम आते हैं मदर की साइट से दोनों मिल करके जब फर्टिलाइजेशन में जाए गोट बनता है तो आपके क्रोमोजोम हो जाते हैं टोटल 46, आप एक रोमोजोम कितने हो जाएंगे टोटल 46 ख्रोमोजोम हो गए अब यह जो 46 ख्रोमोजोम है यह 23 पेर में होते हैं 46 ख्रोमोजोम आपके 23 पेर में होंगे, मतलब यह है कि माल लीजिए यहां से आया 1, 2, 3 4, 5, 6 7, 8, 9 ऐसे करके आपके 23 यहां से आये और इसी हिसाब से यहां से भी 1, 2, 3, 4, 5 6, 7, 8 ऐसे करके यहां से भी 23 आये अब माल लीजिए यह क्रोमोजोम नंबर 1 है फादर साइट से, यह क्रोमोजोम नंबर 1 यहां से आया मदर साइट से, दोनों दोनों क्रोमोजोम आपके पेयर में होंगे और इन क्रोमोजोम को हम बोलेंगे होमोलागस क्रोमोजोम कैसे बोलेंगे होमोलागस क्रोमोजोम अभी आपकी बात अधूरी है कि होमोलागस क्रोमोजोम को मतलब यह नहीं है कैसे आप पेयरिंग कर लोगे अपने आप तो प्रेय अगर दो क्रोमोजोम के सेम पुचिशन पर सेम करेक्टर को कोड करने वाले जीन प्रेजन्ट हैं, तब उन दोनों क्रोमोजोम को हम क्या बोल चातने हैं। देखे, सुनिये जहां से, कि यहां देखे, पूरा setup है, 23 यहां से है, 23 वहां से है, 46 आपके अंदर होते हैं, आपको पता है, आप deployed हैं, आपको पता है कि आप deployed हैं, अब माल लीजे कि कोई chromosome है आपका यहां पर A, और कोई chromosome आपका है B, अब A के same position पर Eye color को बनाने वाला जीन है और B के भी same position पर Eye color को बनाने वाला जीन है, तो A और B आपस में कैसे हो गए, A और B आपस में हो गए, homologous chromosome, homologous chromosome, तो यहां से आप समझ गए होंगे कि homologous chromosome हमारा क्या होता है, तो आप कहیںगे कि, ऐसे chromosome, जिनके सेंग पिपettes पर सेंगे करेक्टर को कोड करने वाला हूं है ओग्वागर क्या है इसको बनने वाले जीन्स और सेंगे कि elliello कोड कोड़ु कोड़ करने ऐँ यह अब आपका K गेरेल क्या होते हैं कि तो देखिए माल लीजिए कोई आपका एक खोमो लॉलागस long ऐं कोई आपका homologus chromosome है उसके same position पर एक ही character को code करने वाला gene है जैसे माल लीजे मैंने यहाँ पर एक बनाया आपका chromosome एक chromosome आपका ये है एक ये है दोनों कैसे है नेचर में दोनों है homologus chromosome है दोनों आपके क्या है homologus chromosome एक टर्म आपका यहाँ लोकस लोकस का मतलब होता है कि place लोकस का मतलब क्या है site place कि इस chromosome के particular place पर माल लीजे यह है आपका एक place हमने यहाँ पर ले लिया यह आपका एक place हमने आप पर denote कर रहे हैं इधर भी same position पर same position पर अब यह जीन भी यह वाला जीन भी और यह वाला जीन भी दोनों ही बना रहे हैं eye color क्या बना रहे हैं दोनों ही same character को code कर रहे हैं मतलब दोनों eye color बना रहे हैं लेकिन एक आपका बना रहा है ब्लैक एक आपका कोड कर रहा है ब्लैक आई कलर ब्लैक आई कलर और दूसरा आपका बना रहा है ब्राउन आई कलर क्या बना रहा है ब्राउन आई कलर क्या बना रहा है ब्राउन आई कलर अब देखिए हुआ क्या कि करेक्टर तो आपका एक है करेक्टर आपका ए अधिक है लेकिन क्या हो गया ट्रेक आपका बदल गया ट्रेट आपका बदल गया एक जीन बना रहा है ब्लेक आई कलर दूसरा बना रहा है ब्राउन आई कलर तो वहीं यहां पर मैं लिखा हुआ कि alternative form of gene which situated on same locus, same locus on homologous chromosome, कि homologous chromosome के same locus पर कुछ ऐसे genes हैं जो एक character को code कर रहे हैं लेकिन trait अलग-अलग है, एक character को code कर रहे हैं लेकिन trait अलग-अलग है, तो आप कहेंगे कि character तो एक है आपका, character आपका single है, लेकिन उसके trait अलग-अलग है, trait आपके अलग-अलग है, character सेम है, लेकिन trait आपके अलग-अलग है, तो आप कहेंगे कि alleles वो genes होते हैं, जो किसी भी एक character को code करेंगे, लेकिन trait अलग-अलग रहेंगे, जहां से आपकी second definition आ जाएगी, कि genes, which codes for, which codes for, same character, same character, but, but different trait, यहां से आपको फिर से एक बार में repeat कर रहा है, इसको समझने में दिक्कत होती है, alleles क्या है, सबसे पहले आप अपना एक mind makeup बनाएए, कि alleles कुछ भी नहीं है, alleles gene, क्या है, gene है, लेकिन ऐसे gene, जो एक character को code करेंगे, एक character को code करेंगे, लेकिन trait अलग-अलग रहेगा, अब यह दोनों genes आपस में क्या हो गए, यह दोनों genes आपस में alleles हो गए, यह दोनों genes आपस में alleles हो गए, एक आपका कहां से आया था, एक आपका आया था mother side से, एक आपका आया था mother side से, और दूसरा आपका आपका आया था father side से, दूसरा आपका कहां से आया था, father side से, क्लियर हो गया होगा इसमें कोई संभाव इसमें कोई विदिक्कत नहीं है अब हम चलते हैं अपने नेक्स्ट टर्म की तरब कि मारा नेक्स्ट टर्म क्या है तो आपका नेक्स्ट टर्म है फिनो टाइप देखिए सारी चीज़ें अभी आगे आपके आएंगी कि फेनो टाइप क्या है जिनो टाइप क्या है तो इसलिए यहां पर सारी चीज़ों कम लोग एक सिक्वेंशियल वे में ले ले रहे हैं कुछ भी आपका छूटे ना देखिए निष्ट आपके यहां पर आगया फेनो टाइप फेनो टाइप यह फेनो टाइप का मतलब होता है कि किसी भी इंडिविज्वाल का फिजिकल अपिरेंस तो आप कहेंगे फिजिकल अपिरेंस अफ फिजिकल appearance of an individual of an individual denotes its phenotype denotes its phenotype denotes its phenotype example ही के हम लोग बात करें यहाँ पर तो हम लोग फिर सो ही अपना example लेते हैं height अगर किसी भी individual के पास height है किसी भी individual के पास height है तो वो आप बाहर से ही देख करके बता देंगे अपनी naked eye से देख करके बता देंगे observe करके बता देंगे हाँ कि इस individual के पास height है अब इस individual के पास height है तो यह इसका क्या हो गया यह इसका phenotype हो गया यह क्या हो गया यह इसका phenotype हो गया अब देखिए phenotype जो है genes पे depend होते हैं किस पर depend करेंगे genes पे तो depend करेंगे ही साथ ही साथ यह आपके Physical environment पर भी Depend करेंगे Physical environment पर भी Depend करेंगे example कि हम लोग अगर बात करें माल लेजे किसी individual के अंदर हाइट लाने वाला जीन है, मालिजे किसी भी इंडिविज्वल के अंदर ऐसे जीन्स हैं जो हाइट को सपोर्ट कर रहे हैं लेकिन अगर आपने उनको सही टाइम पर सुटेबल यहाँ पर nutrition नहीं दिया, मालिजे आप उनके जीन्स हैं जो हाइट को सपोर्ट कर रहे हैं हाइट को क्या कर रहे हैं सपोर्ट कर रहे हैं, लेकिन अगर आपने इन्हें proper nutrition नहीं दिया, proper इनके खान पान का ध्यान नहीं रखा और इन्हें मालिजे कोई disease हो गई इन्हें कोई disease हो गई, कुपोसन के जिकार होगे तो क्या वो height मिल पाएगी वो height नहीं मिल पाएगी इसलिए जो आपके phenotype होता है यह आपके genes और physical environment दोनों पर depend करते हैं इसलिए देखे genes का होना तो जरूरी है किसी भी character को आने के लिए लेकिन उसके साथ-साथ हमें ये भी चाहिए कि हम उसको support भी करें उस gene क एक्सप्रेस होने में जो भी हमें output देना है वो हमें यहाँ पर देना चाहिए तभी जाकर के कहीं आपका express हो पाएगा next term हमारा आता है genotype phenotype की बाद क्या आता है genotype phenotype यहाँ पर आप आसानी समझ गए होंगे इसके बाद हम लोग बात करेंगे जेनो टाइपी पर इसके बाद हम लोग बात करेंगे जेनो टाइप पर जेनो टाइप का मतलब होता है कि इंडिविजुवल का जेनेटिक मेक अप कैसा है अगर हम एक्जामपल लूँ यहाँ पर माली यह प्लांट हाइट का प्लांट हाइट का जो जीन है वो किस उसका कॉंबिनेशन क्या है माली प्लांट आपको प्लांट हाइट का कोई जीन है तो वो उस सेल में किस कॉंबिनेशन में प्रजेंट है एक कॉंबिनेशन आपका होता है होमो जाइगस एक कॉंबिनेशन आपका क्या होगा होमो जाइगस और एक कॉंबिनेशन आपका होता है हेट्रो जाइगस अब देखे माल यह प्लांट हाइट का कोई जीन था उसको हम लोग यहां पर T से डिनोट कर रहे हैं कैपिटल टी और स्मॉल टी से यह दो आपके हम लोग यहां पर अलिल से हैं आपके किसके प्लांट हाइट के अगर वो होमोजाइकस कंडीशन में प्रजेंट है तो यह जो आपके जीन किस कंडीशन में प्रजेंट हैं यह इसको करता है जाहताँ होमोजाइकस और होथा ही हेट्रोजाइगर्स, होमोजाइगर्स का मतलब है, जब ऐलील की पेरिंग, सेम टाइप के ऐलील पेर करें, क्या करें, सेम टाइप के ऐलील, सेम टाइप ऐलील, पेर, सेम टाइप ऐलील, पेर, यहाँ पर आप देखें, कैप्टल टी के साथ, कैप्टल टी है, यह भी कैसी होमोजाइगस, इसमॉल टी के साथ इसमॉल टी है, यह भी कंडिशन अभी कैसी है, होमोजाइगस, वहीं अगर मैं हेट्रोजाइगस की बात करूं, तो कैपिटल टी के साथ इसमॉल टी है, यहाँ पर देखें, दोनों एलीन्स, यहाँ पर दोनों एलीन्स आपे कैसे हैं, अल हम इसमालेटी क्या है रिरसेशीम है इंदेक्र pourquoi अबनेंट का मतलब है यह अपना एक्सप्रस्इशन पर और टेना अपना एकसप्रेंश maior की होमो जाइगस कंडीशन में भी होमो जाइगस कंडीशन में भी अपना एक्सप्रेशन सो करेगा और हेटरो जाइगस हेटरो जाइगस कंडीशन में भी अपना एक्सप्रेशन सो करेगा वहीं गर मैं रिसेसिव वाले की बात करूं तो रिसेसिव वाला केवल और केवल होमो ज homozygous condition में अपना expression, homozygous condition में अपना expression so करेगा example हम लोग समझ लेते हैं, कि माल लिए, यह है plant one, यह क्या है, plant A, plant B, और plant C, 3 plant हमने लिए हैं, A, B, और C, 3 plant हमने आप ले लिए हैं A, B, और C, A के पास जो plant height का gene है A के पास जो plant height का gene है उसका combination है capital T, capital T क्या है? capital T, capital T B के पास जो plant height का gene है वो है capital T, small t और C के पास जो plant height का gene है वो है small t, small t तीन combination हमने यह आप ले लिए है अब जो यह capital T, capital T यह मतलब क्या है? dominant दोनों क्या है? dominant है तो यह plant कैसा होगा हमारा यह plant होगा हमारा टॉल कैसा होगा टॉल होगा वहीं एगर मैं बात करूंग भी प्लांट के पास तो इसके पास एक हमारा एलील कैसा है dominant वहीं दूसरा एलील कैसा है आपका recessive तो मैंने आपको बताया कि dominant वाला दोनों condition में express होगा homogigus में भी और heterogigus में भी तो यह भी plant आपका कैसा होगा टॉल क्योंकि यह dominant वाला एलील है यह अपना expression सो करेगा heterogigus condition में भी अपना expression यह सो करेगा इसलिए plant कैसा होगा टॉल तीसरे plant की बात मैं बात करूँ तो यहाँ पर आपके दोनों एलील कैसे हैं recessive तो यह आपका हो जाएगा dwarf यह आपको क्या हो जाएगा dwarf तो यह example से आपको चीज़े यहाँ पर clear हुई होगी कि आपका जो आपका जो recessive वाला यहाँ पर एलील है वो केवल और केवल अपना expression सो करेगा homogigus condition में जब दोनों small t small t होंगे तभी plant आपका ऐसा होगा dwarf होगा बाकी दोनों cases में capital T capital T में भी tall और capital T small t में भी tall तो देखे यह सारे terminology थी आपके इस पूरे यहीं सारी terminology आपको मिलने वाली है हमने आप सारी चहरे डिस्कस कर ली है homogigus क्या हऊता है हट्रो जाइकस क्या होता हूँ यहां पर अपके phenotype क्या हूँ जीन्स में आए lowe मेंडिलिजम के हम लोग आपर नेक्स सेसन में हम लोग आपर शुबार करने वाले हैं तब तक लिए आप जो भी पढ़ा गया उसको पढ़ते रहिए और चैनल साथ में रहिए